फ्रेंड्स, घर के और किचन के काम को कुछ ज़्यादा ही ईजी करने के लिए मैं ऐसी कुछ कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स लाई हूँ जिससे कि फॉलो करके आपके बहुत सारे टाइम और पैसे की बचत हो सकती है। तो चलिए फिर देख लेते हैं आज की कौन सी टिप्स एंड ट्रिक्स आपको सबसे ज़्यादा पसंद आती है। चैनल पर नए हैं तो ज्वाइन कर लीजिएगा, ऐसी ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स मैं लाती रहती हूँ। तो फिर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कमेंट से ज़रूर कीजिएगा। चलिए देखते हैं आज की पहली टिप्स।
हमारी आज की जो अगली टिप्स है वो है इस तरीके से नेल पेंट से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स, अक्सर क्या होता है, कभी कभार जो है हमारे घर में जो है हम नया नेल पेंट लगाना चाहते हैं, इस तरीके जो पुराने नेल पेंट है इसे छुड़ाना छुड़ाने के बाद ही हम लोग नया लगाते हैं। तो अगर आपके पास थिनर नहीं हो छुड़ाने के लिए, तब हमें सोचना पड़ता है कि आप क्या करें, इसे कैसे छुड़ाएँ जिससे कि हम नया नेल पेंट लगा सकें। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास थिनर नहीं है फिर भी आप जो है बहुत ही आराम से जो है नेल पेंट छुड़ा सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, जहाँ पे भी आपको पुराने नेल पेंट लगे हुए हैं आपको ऊपर उस आपको जो है उसी के ऊपर जो है इस तरीके से कोई भी नेल पेंट लगा लीजिए। एंड then क्या करना है दोस्तों, इसे जो है सूखने नहीं देना है, इसे जो है आप फटाफट से तुरंत से इसे पोंछ लीजिए। तो देखिएगा कि जैसे ही आप पोंछेंगे ना, ये जो पुराने नेल पेंट है ये भी साथ में बहुत ही अच्छे से पोंछ जाता है, साफ़ हो जाती है। ये देखिए अभी जस्ट लगाया मैंने एक सेकंड में, और ये देखिए कितना ज़्यादा साफ़ हो गया। अब थोड़ा बहुत और भी बचा हुआ है तो आप चाहे तो इस तरीके से फिर से दोबारा लगा लीजिए। आपको मैं दिखा दे रही हूँ, ये देखिए जहाँ लगाया वहाँ जो है हमें, आप ऐसा कपड़ा लीजिए जहाँ जिससे कि आपका नेल पेंट जो है छूट सके, बेकार वाला कपड़ा लीजिए, क्योंकि कपड़े फिर छुड़ाने के लिए आपको फिर से थिनर की ज़रूरत पड़ सकती है कपड़ों से नेल पेंट। तो बेकार का कपड़ा लेके आप इस तरीके से जो है अपने नाखून को नेल पेंट को छुड़ा सकते हो। ये देखिए आप खुद ही देख सकते हो कि ये देखिए हमारा नेल पेंट पूरी तरीके से छूट चुका है बिना किसी थिनर के। तो कैसा लगा ये टिप्स एंड ट्रिक्स आप लोग ज़रूर बताइएगा। I hope कि टिप्स आप लोग को यूजफुल लगा, बहुत ही काम के हैं। अगर आपके पास नहीं है, आपको जल्दी में है, तो बहुत ही ईजी तरीके से थोड़ी सी जानकारी से हम अपना काम जो है आराम से कर सकते हैं। तो ये देखिए आप कोई भी नया पेंट नेल पेंट लगा लीजिए इस तरीके से और आपका काम हो जाएगा। तो कैसा लगा टिप्स एंड ट्रिक्स आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट। दोस्तों हमारी आज की जो अगली टिप्स है वो है इस तरीके खाने के पैकेट से रिलेटेड। फिर इस तरीके खाने के पैकेट कुछ भी खरीदते हैं तो हमें जो है इसे अलग से कंटेनर में रखना पड़ता है, नहीं तो क्या होता है कि ये हमारे जो खाने हैं वो बहुत ही जल्दी ख़राब होते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपके साथ एक ऐसी टिप्स शेयर कर रही हूँ जिससे कि आपको अलग से कंटेनर में बिल्कुल भी रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस एक कट की ज़रूरत है आपको इस तरीके से कट लगाने की। ये देखिए इस तरीके से कट लगा लेंगे आप, आपको अलग से कंटेनर लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही ये आपका सामान जो है ख़राब होगा। तो इस तरीके से कट लगाने के बाद जो है एक अच्छा सा एक प्लास्टिक सा बन जाता है। अब जो है आप इसमें इस तरीके से गांठ लगा दीजिए।
ये देखिए इस तरीके से गांठ लगा देंगे तो इसमें बिल्कुल भी हवा पास नहीं होगी। तो ये जो है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। ये दो चार एक सप्ताह जितना दिन भी रख सकते हैं आप लोग को। और इसे जो है आप आराम से खोलिए और खाइए और फिर जो है आप इस तरीके से गांठ लगा करके रख दीजिए। तो कैसा लगा ये टिप्स आप लोग ये भी ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, क्योंकि हम लोग हर चीज़ के लिए जो है उस टाइम कंटेनर नहीं ढूंढ सकते और फ्रिज में भी नहीं रख सकते हर चीज़ को। तो आप ये तरीका अपना के अपने काम को ईजी कर सकते हो, लाइफ को ईजी कर सकते हो। तो हमारी आज की जो अगली टिप्स है वो है खीरा से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स जब भी हम लोग खीरा लाते हैं मार्केट से, इसे हम लोग कट करके धो करके खाते हैं। तो फ्रेंड्स काटने का तरीका जो हम लोग अक्सर जानते हैं वो होता है क्या, क्योंकि यहाँ पे खीरा जो है अक्सर कुछ कुछ खीरे जो है ती, तीखे निकलते हैं, कड़वे निकलते हैं। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से इसे कट कर देते हैं ताकि हमारा जो है कड़वापन निकल जाए। बट ये तरीका सही नहीं है। सही तरीका दोस्तों ये है कि जब भी आप खीरा लाते हैं मार्केट से तो इसे आप यहाँ कट करने के बजाय आप यहाँ बीच से कट कीजिए इस तरीके से। तो आपको बीच से कट करने से होगा कि इस दोनों तरीके तरफ के हिस्से जो है बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा, कुछ भी नहीं लगेगा, बहुत ही आराम से यहाँ तक आप जो है खा सकते हो। और यहाँ पे जो है आपको कट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब, अब, अब से अगर आप जब भी खीरे लाते हो ककड़ी इस तरीके से, तो आप यहाँ से कट करने की बजाय आप यहाँ से कट कीजिए, आप यूज कीजिए, आपका खीरा जो है बिल्कुल कड़वा नहीं लगेगा। अगर, अगर खीरा कड़वा होगा तो जो है यहाँ से भी कट करेंगे या यहाँ से भी कट करेंगे तो कड़वा ही होगा। तो खीरा खाने के बजाय आप फेंक दीजिए, क्योंकि कड़वे खीरे बिल्कुल भी खाने लायक नहीं होते हैं, जहर हो सकते हैं। तो कैसा लगा ये टिप्स एंड ट्रिक्स आप लोग जरूर बताइएगा। I hope कि टिप्स आप लोग अच्छा लगा, यूजफुल लगा, काम के लगे होंगे। फ्रेंड्स हमारी आज की जो अगली टिप्स है वो है एप्पल से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स जब भी हम लोग मार्केट जाते हैं, मार्केट से एप्पल ख़रीद के लाते हैं, तो एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा जिससे कि आपका जो है एप्पल काफ़ी ज़्यादा दिनों तक सेफ रहेगा, अच्छा रहेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, जब भी मार्केट से आप एप्पल ख़रीदते हो तो आपको इस बात का ध्यान ज़रूर रखना है कि इसमें जो है इस तरीके के मुंदी जो होते हैं, इसकी डंठल ये ज़रूर लगे होने चाहिए, क्योंकि ये जो डंठल होते हैं यही इसकी सेल्फ लाइफ होती है। जितने अच्छे से डंठल लगे होंगे आपकी एप्पल जो है जल्दी ख़राब नहीं होंगे, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। तो आप घर में भी रखते हो ना तो आप इसे इसके डंठल बिल्कुल मत तोड़िए। अगर थोड़ा और बड़ा भी है तो इसे तोड़ने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि यही डंठल जो है हमारे एप्पल को काफ़ी ज़्यादा तक सुरक्षित रखता है, इसे ताज़ा रखता है। अगर ये डंठल टूट जाएंगे ना तो आप देखेंगे कि यहाँ से जो है एप्पल जो है गलना शुरू हो जाएगा, हमारे एप्पल जो है बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाएंगे। इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। और कैसा लगा ये जानकारी आप लोग ज़रूर बताइएगा। I hope कि जानकारी आप लोग को अच्छे लगेंगे, यूजफुल लगेंगे, तो फॉलो ज़रूर कीजिएगा। फ्रेंड्स हमारी आज की जो अगली टिप्स है वो है इस तरीके से ब्रा से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स ब्रा जो है हम सभी लोग, सब लेडीज़ें पहनती हैं, बट होता क्या है हम लोग इतने महंगे महंगे ब्रा खरीदते हैं और ये जो है थोड़ी सी गलती की वजह से हम लोग जो हैं थोड़े से ख़राब होने की वजह से हम लोग वो जल्दी इसे फेंक देते हैं। तो आप इसमें थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि आपका जो ब्रा है कहाँ से ख़राब हुआ है। तो कभी कभी क्या होता है इसकी इलास्टिक ख़राब हो जाती है, कभी जो है ये फैल जाते हैं, या फिर कभी कभी क्या होता है ये जो हुक्स होते हैं ये जो होते हैं इसमें जंग लग जाती है। तो इस वजह से जंग लगने की वजह से जो है हमारे हुक्स जो टूट जाते हैं जल्दी, हमारा ब्रा अच्छे होने के बावजूद भी हमें इसे फेंकना पड़ता है, यूज में नहीं लाते। इसके लिए आप यहाँ पे दो तीन टिप्स एंड tricks जान लीजिए ब्रा के बारे में, तो आपको ब्रा जो है जल्दी फेंकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों यहाँ पे से अगर आपका जो है लटक जाता है, ये फ्री हो गया है, तो आप क्या कीजिए यहाँ पर से आपको कट करके, यहाँ से कट करके आप फिर से इसे छोटा करके इस तरीके से सिलाई लगा दीजिए, तो ये फिर से आपका टाइट टाइट हो जाएगा और ये फिर से आप यूज कर सकते हो। और अगर आपकी ब्रा जो है इधर से टाइट हो गई है, ढीली हो गई है, तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको जो है यहाँ पे इसको सिलाई लगानी है। यहाँ से थोड़ा जितना भी आपको लग रहा है कि ढीला पड़ गया, आप यहाँ से इस तरीके से टक कर सकते हो, सिलाई कर सकते हो। ये होगी दूसरी टिप्स। और फिर फाइनली जब क्या होता है, हम लोग की ब्रा जो है यहाँ पे जो हुक्स होते हैं ये भी जो है जल्दी ही जंग लगने लगती है, अच्छी नहीं होने की वजह से। तो जंग लगने की वजह से क्या होता है, टूट जाती है। और दूसरी प्रॉब्लम क्या होती है दोस्तों, ये जो लगाते लगाते हुक्स जो फैल जाते हैं, और फैलने की वजह से जो है ये ढीला हो जाता है, ये कभी भी कहीं भी रास्ते में जो है आपका हुक जो है खुल सकता है, यहाँ पे इसका मुंह जो फैल होने की वजह से। तो आपको क्या करना है दोस्तों, जब भी इस तरीके से जो है फैल जाता है, ये जो फैल जाता है, तो आप इसको ध्यान ज़रूर रखिएगा। इसको जो है आप किसी हार्ड चीज़ को लेकर के इस तरीके से इसे दबा लीजिए, तो इससे जो है आपका शेप में आ जाएगा और कभी भी रास्ते में ये खुलेगी नहीं। तो इस बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा दोस्तों। और अब बारी आती है इसे जंग की। तो जंग लगने की समस्या अगर आपके साथ होती है तो आप क्या कीजिए, किसी भी अपने ब्रा के कलर का या फिर कोई भी कलर का जो है आप इस तरीके से नेल पेंट ले सकते हो और यहाँ पे हुक पे जो है इस तरीके से इसे लगा दे। इससे क्या होगा कि हमारे जो हुक्स हैं वो एक कोट हो जाएगा और हमारे हुक्स में जल्दी जंग नहीं लगेंगे। तो ये तरीका आप कर लेंगे ना तो आपको काफ़ी ज़्यादा राहत मिलेगा, काफ़ी दिनों तक आपका ब्रा जो है ज़्यादा दिनों तक टिके रहेगा। तो इन छोटी छोटी टिप्स एंड tricks को जान लेने से हमारे काम जो है बहुत ही ईजी हो जाते हैं, हमें जो है बहुत सारे पैसों की बचत भी हो जाती है। यहाँ पे देखिए मैंने इसे लगा दिया है, अब इसे सूखने देते हैं और फिर जो है हम लोग के यूज करने के लायक हो जाएगा। तो कैसा लगा ये ब्रा के बारे में टिप्स एंड tricks आप लोग ज़रूर बताइएगा। I hope कि टिप्स आप लोग को अच्छा लगा, यूजफुल लगेगा, काम के लगे होंगे।
दोस्तों मुझे उम्मीद है आज के सारे टिप्स एंड tricks आपको अच्छे लगे हैं, यूजफुल लगे, काम के लगे होंगे। तो फ्रेंड वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कमेंट से जरूर कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के फ्रेंड के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। और चैनल पर नए हैं तो ज्वाइन कर लीजिएगा, हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहिए अच्छी अच्छी टिप्स एंड tricks देखने के लिए। तो चलिए मिलते हूँ।